Hello traders and welcome to the studio members. Mahindra and Mahindra को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। आज मॉर्निंग से ही हमारे पास इंटरनेट नहीं है, मोबाइल से ही सारे एग्जीक्यूशंस और एनालिसिस जितनी भी थी हमने सिर्फ अपने मोबाइल से की हैं। सो डेस्कटॉप पर अभी हम आए हैं, जस्ट एक बजकर चालीस मिनट हो रहा है और शायद पाँच या दस मिनट पहले हमने यहाँ पर लॉगिन किया है। सो अब मॉर्निंग से अब जा कर के हमें हमारा डेस्कटॉप मिला है। यहाँ पर देखिए महिंद्रा एंड महिंद्रा को हमें ट्रेड करना था मोबाइल से, क्योंकि एग्जीक्यूशन कर रहे हैं तो सबसे पहले तो लॉगिन कर लेते हैं। एस्प्रेसो प्री लॉगिन है, okay. So position book, position book open करते हैं। पोजीशन बुक में देखिए ओवरऑल इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है नौ हज़ार चार सौ रुपये के आसपास का प्रॉफिट चल रहा है। हमें ऑर्डर एग्जीक्यूट करना था महिंद्रा एंड महिंद्रा में पाँच सौ तीस क्वान्टिटीज़ का, और गलती से हमने जो ऑर्डर एग्जीक्यूट किया पाँच सौ तीस क्वान्टिटी का वो कर दिया था अंबुजा सीमेंट के अंदर। लेकिन फिर भी हुआ ये कि ये ऑर्डर रिजेक्ट हो गया। बाद में पता चला कि हाई वोलेटाइल होने की वजह से मे भी हो सकता है आज या कल भी इसके अंदर एग्जीक्यूशंस नहीं हो रहे हैं। बट हमें अंबुजा के अंदर ट्रेड नहीं मारा था, हमें जो एक्चुअल ट्रेड करना था वो एम एन एम के अंदर करना था। सो इसके अंदर देखिए हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया था तेरह सौ रुपये पर हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया और टाइम था हमारा नौ बजकर अट्ठावन मिनट, मतलब दस बजे के आसपास ये ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ था। एंड इसके बाद में जो अपना स्टॉप लॉस हमने लगाया था one three zero five point nine zero का हमारा स्टॉप लॉस था और दस बजे के आसपास इसके अंदर हमने अपना स्टॉप लॉस भी लगाया था। सो इसको एक बार फिर से रिफ्रेश कर लेते हैं। एंड ओवरऑल इस वक्त का जो शायद प्रॉफिट चल रहा है अपना नाइन थाउजेंड के अराउंड का प्रॉफिट चल रहा होगा। हाँ, नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड के अराउंड का प्रॉफिट चल रहा है। सिंपल एनालिसिस है, कुछ नहीं, बिल्कुल ईजी। जैसे देखिए डे टाइम फ्रेम पर गए और हर बार होता क्या है, हमने आपको कितनी बार बताया है कि सबसे सिंपल चीज़ है एक एरिया, एरिया ऑफ एग्जीक्यूशन या पॉइंट ऑफ एक्शन फाइंड करो। हाइज हाइज हाइज, ये जो स्मार्ट मनीज होती है ना, इसी जगह पर एक्टिव होने की कोशिश करती हैं और जितने भी आपके स्टॉप लॉसेस मायने में अगर कोई स्टॉप लॉसेस जाएंगे तो वो इसी जगह पर जाएंगे, क्योंकि ये लिक्विडिटी का जोन होता है, पूरा एक लिक्विडिटी जोन होगा। यहाँ पर जितने रिटेलर्स के स्टॉप लॉस जाएंगे उतनी लिक्विडिटी यहाँ पर इंक्रीज होगी, बढ़ेगी और इसके बाद में आपको यहाँ से मूवमेंट्स देखने को मिलते हैं। तो इसीलिए हम बार बार बोलते हैं कि हायर टाइम फ्रेम पर अपने लिए कोई एक certain point of level find करके रख लो जहाँ से आपको ट्रेड एग्जीक्यूट करने हो। अब महिंद्रा एंड महिंद्रा में ही है, जैसे देखिए हम सारी मार्किंग्स को रिमूव कर देते हैं और हमें अप साइड की तरफ, ये प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जा रहा है। अब हम कहें कि चलिए यहाँ पर अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो हम कैसे, सिंपल यहाँ ये वाली कैंडल तो आप छोड़ दीजिए, चलिए ये तो आज बन रही है, लेकिन इससे पहले भी तो मार्केट ने कहीं ना कहीं कोई ना कोई तो मूवमेंट दिखाया होगा, उन मूवमेंट्स को रीड करना है आपको। यहाँ पर देखिए इस जगह से लेते हैं, एक ये हाई लगा हमारा, लो, ये हाई, अगेन ये लो पॉइंट मेरा लग गया और ये एक हाई लगा, फिर से लो एंड अगेन यहाँ पर ये हाई, फिर से ये लो लगा और फिर से मार्केट अप साइड की तरफ और यहाँ पर ये डाउन मूव चल रहा है। सो इसको हम मार्क नहीं करेंगे। तो इतने पॉइंट्स बन गए हमारे। अब इसमें गौर करने वाली बात क्या है, एनालिसिस किस तरह से होगी कि लोस, क्या हम देख पा रहे हैं ये लोस अप साइड की तरफ शिफ्ट हो रहे हैं। यहाँ से चेंज ऑफ कैरेक्टर का एक फॉल्स सिग्नल हमको मिला, प्राइस नीचे की तरफ आया और फिर से देखिए इसी जगह पर इसने सपोर्ट, प्राइस अप साइड की तरफ चला गया, फिर से मूव अप में और यहाँ से ब्रेक ऑफ स्ट्रक्चर, प्राइस ने अगेन इसी जगह पर अपना सपोर्ट लिया, लिक्विडिटीज़ को इकट्ठा किया और फिर से प्राइस हमारा अप साइड की तरफ और वापस से प्राइस देखिए उसी जगह पर, ये मेरा सपोर्ट एरिया है ना। प्राइस हमारा एक सपोर्ट पर है और यहाँ से इसने अपसाइड का मूवमेंट करना शुरू किया, स्टार्ट किया, मतलब कि प्राइस हमारा एक सपोर्ट पर है। अब इसके बाद में एक पॉइंट तो हमको ये समझ में आ गया कि ये वाला, चलिए ये मेरा एक सपोर्टिव पॉइंट है। इसके बाद में रेजिस्टेंसेस के एरिया अगर हम देख रहे हैं तो क्या ये वाले हमारे रेजिस्टेंस बन सकते हैं, क्योंकि इन्हीं इसी वाले रेजिस्टेंस को ब्रेक करके मार्केट फिर ऊपर की तरफ गई है। अभी हमने जैसा बताया कि जितनी भी एनालिसिस हम कर रहे थे ये हम अपने मोबाइल स्क्रीन पर कर रहे थे। एनालिसिस करने में इतना टाइम नहीं लगता है, बहुत कम समय लगता है, फटाफट सब कुछ हो जाता है। बस क्या हमने किया है, क्यों किया है, इसके पीछे का लॉजिक क्या है, किस तरह से हम वॉल्यूम्स को देख रहे हैं, प्राइस को देख रहे हैं, इसको समझाने में और एक्सप्लेन करने में जस्ट टाइम जाता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि सब करने में इतना टाइम लगता है और ये इतना कुछ मुश्किल भी नहीं है। कॉन्टिन्यूस आप करोगे ना, हो जाएगा, बहुत ईजी है, हो जाएगा, आसानी से हो जाएगा। सिंपल एक प्रोसेस बना लो, अपना एक सिंपल सा प्रोसेस बना लो और फोकस्ड हो जाओ, उसके ऊपर कॉन्टिन्यूस प्रैक्टिस करो, आप देखना ईजी हो जाएगा। इससे ईजी फिर आपके लिए कुछ रहेगा नहीं। क्या करना होता है, सिर्फ कैंडल से कैंडल्स को आप रीड करो, कैंडल से कैंडल्स को आप मर्ज करते चले जाओ, रीड करते चले जाओ। कोई एक रेजिस्टेंस पॉइंट होता है, कैसी भी मार्केट हो, कोई भी सेगमेंट आप ट्रेड कर रहे हो, एक रेजिस्टेंस होता है और एक सपोर्ट होगा। आप बहुत अच्छे ट्रेडर बन जाओगे अगर आपने रेजिस्टेंस फाइंड कर लिया। आसान होता है, वॉल्यूम्स का प्राइस एक्शन की मदद लो ना, ये सपोर्ट ट्रेड एग्जीक्यूशन इसी जगह से करो, हो जाएगा, कुछ बहुत वो थोड़ी ना है। हमने क्या किया इसके अंदर आप देखिए ना, एक हमने इस वाले स्विंग को ले लिया, एक ये वाले स्विंग को ले लिया। अब ट्रेड करना कहाँ पर नहीं है। अब हम कहें कि इन बिटवीन कहीं पर भी मेरा मन हो गया हमने ट्रेड मार दिया तो, तो लॉस ही होगा ना। या तुम इस जगह पर ट्रेड मार सकते हैं या तो इस जगह पर ट्रेड मार सकते हैं। बाकी के तो सारे हमारे लिए नॉन ट्रेडेबल जोन्स होंगे, यहाँ पर हम कुछ नहीं करेंगे, सिर्फ वॉच करेंगे। अब प्राइस देखिए क्या करा है, एक यहाँ पर सपोर्ट बना, वॉल्यूम्स के साथ में प्राइस आपका अपसाइड की तरफ जा रहा है। देखिए प्राइस अपसाइड में और वॉल्यूम्स भी अपसाइड। प्राइस ने फिर से देखिए वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट्स दिए, प्राइस नीचे की तरफ आया है, देखिए वॉल्यूम कहीं इंक्रीज हुई और नीचे आ गई मार्केट। और फिर से देखिए प्राइस जब हमारा यहाँ से ऊपर की तरफ गया तो देखिए क्या मूव हुआ है, गया ना सीधे प्राइस अपसाइड की तरफ चला गया है वॉल्यूम इंक्रीज करते हुए। यहाँ पर भी देखिए वॉल्यूम इंक्रीज हो रहा है, मतलब कि जो ब्रेकआउट हो रहे हैं वो वॉल्यूम के साथ हो रहे हैं। किसी भी जगह पर स्टैंडिंग पोजीशन लेने के लिए वहाँ पर क्वांटिटीज़ का होना बड़ा ज़रूरी होता है, तभी उसके अंदर लिक्विडिटीज़ आती हैं। तो ये जितने भी जोन्स हैं, अब आप एक चीज़ ये समझिए कि ये वाला जो पॉइंट अभी हमने मार्क किया है, इसको कब मार्क किया है, इस ग्रीन वाली कैंडल से मार्क किया है। हमें थोड़ी ना मालूम है कि इसमें आगे चल के मार्केट क्या सपोर्ट लेगी और क्या रेजिस्टेंस लेगी, हमने तो इसको मार्क कर लिया। बट देखिए आगे चल के इस लेवल को ब्रेक करने में कितनी वॉल्यूम्स की ज़रूरत पड़ रही है। यहाँ पर देखिए, इस जगह पर देखिए, यहाँ पर वॉल्यूम्स की ज़रूरत पड़ रही है। क्यों? क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग एरियाज, ये लिक्विडिटी के जोन्स हैं, इसी जगह पर तो सब कुछ हो रहा है ना। अब हम सेम लाइन को, सेम स्ट्रक्चर्स को आगे की तरफ ले आएंगे। अभी तक हमने क्या किया, सिर्फ सपोर्ट रेजिस्टेंस लाइंस को ड्रॉ कर लिया है। आने वाली मार्केट में उस रेजिस्टेंस से सपोर्ट पॉइंट पर मार्केट ने किस तरह से बिहेव किया है, क्या प्राइस एक्शंस बने हैं, उसके अकॉर्डिंग हम आज के होने वाले मूवमेंट्स को प्रेडिक्ट करके ट्रेड एग्जीक्यूट करें। सिंपल सी चीज़ है।
है ना। चलिए अब आ जाते हैं सीधे फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर। अब हमें ये मालूम है कि one two nine four point nine zero यही वो एरिया है जहाँ से हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। यहाँ पर एक चीज़ और आप देखोगे कि जो हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया है ये कहीं अप साइड में ही कर दिया है, ऊपर के खुला है, तो हमने इसी जगह पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया। अब देखिए प्राइस हमारा यहाँ पर है, इसके लिए हमने एक और कैंडल का यूज़ किया कि जो आज की कैंडल का रेजिस्टेंस बना था और डे टाइम फ्रेम पर वो कैंडल अभी हमने मिस की है, वो है लास्ट ट्रेडिंग सेशंस के जो सिम्टम्स हमको नजर आए थे, जैसे ये वाले। हम इस एक कैंडल को अगर ले लें, ये जो ब्लैक वाली हमारी कैंडल है, आप देखो कि यहाँ पर मार्केट ने क्या मूवमेंट्स देखे, उसको हम डिलीट कर देते हैं। ये जोन बना ना, इसको देखिए आप, ऐसे मत समझिएगा कि ब्लू लाइन अलग हो गई और ये हमारी ब्लैक वाली लाइन अलग हो गई है, इन्होंने एक जोन बना दिया। एक तो ये मेरा सपोर्ट पॉइंट और दूसरा प्रीवियस से अगर हम चले आए जिन स्विंग्स को मार्क किया तो ये भी हमारा रेजिस्टेंस बन जा रहा है, है ना। तो ये दोनों जोन बन गए, इसी जगह पर तो होना है जो होना है। अब फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर आ जाओगे ना, आपको इसी जगह पर सारे मूवमेंट्स होते हुए नजर आ जाएंगे। ये देखिए हमने लिया था इस ग्रीन वाली कैंडल को हाई, क्योंकि ये रेजिस्टेंस एरिया है। अब हम चाहें तो अगर ये ब्लू लाइन नहीं भी है ना तो भी हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर देंगे यहाँ से। और one two nine four point nine zero ये तो है ही मेरा इंपॉर्टेंट एरिया। क्या समझ में आया कि हमको हमारा एक ऐसा जोन मिल गया जहाँ से हम लोग अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते थे। इस वक्त का प्रॉफिट नाइन थाउजेंड के राउंड ही चल रहा है। प्रॉफिट से हमें लग रहा है इसी तरह से लेकर के हमें निकल जाना होगा, क्योंकि बहुत बड़ा कुछ मूवमेंट एक्सपेक्टेड है नहीं। अब देखिए फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम पर आ गए। एग्जीक्यूशंस के लिए देखिए हमने क्या किया। अब जस्ट इमेजिन कि ये ब्लू वाली लाइन चलिए नहीं है मेरे पास, हमें मालूम है कि ये एक इंपॉर्टेंट एरिया है, इंपॉर्टेंट जोन है, लेकिन फिर भी नहीं है मेरे पास ये लाइन। अब ये एक रेजिस्टेंस पॉइंट टू प्राइस हमारे नीचे की तरफ आ रहा है। क्या ब्रेकआउट होने से पहले यहाँ पर हम ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं? यहाँ पर जो हमने अपना एग्जीक्यूशन किया तेरह सौ रुपये पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया और एग्जैक्ट जो मेरा स्विंग था इस जगह पर हमने अपने स्टॉप लॉसेस रख दिए और यहाँ से हमारा ट्रेड एग्जीक्यूट हो गया। क्योंकि देखिए इस ब्लैक वाली लाइन को चलिए डिलीट कर देते हैं, है ना। अब देखिए यहाँ पर ये नाइन फिफ्टीन की कैंडल है ना, बड़ी सी कैंडल फॉर्म हो गई। इसके बाद में मार्केट अप साइड की तरफ जा रही है और अप में जाते जाते हालांकि वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रहे हैं, बट अभी हमने जैसा बताया कि प्राइस में ये कुछ ट्रैपिंग्स के एरियाज होते हैं। अभी आगे चल करके जब आप वीडियो देखोगे ना तो इस चीज़ को हमने और अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया हुआ है। ये ट्रैपिंग के एरियाज होते हैं और इसी जगह पर मार्केट हमें ट्रैप कर रही है। ये जो इंगल्फिंग कैंडल हमारी बनी है ना, इस इंगल्फिंग के ऊपर मार्केट क्लोज नहीं कर रही है और वॉल्यूम इंक्रीज हो रहे हैं। ये एक तरह का ट्रैपिंग सिस्टम होता है। बहुत ज़्यादा चांस है कि आप यहाँ से नीचे की तरफ मार्केट को ढकेल सकते हो। और नाइन फिफ्टीन के अप साइड की तरफ मार्केट ट्रेड कर रही है और वापस से उसी रेंज के अंदर आ जा रही है। यहाँ पर देखिए ये एग्जीक्यूशंस के सिग्नल्स होते हैं कि यहाँ से हम लोग अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। स्विंग्स पर आप अपने स्टॉप लॉस लगा दो। हायर टाइम फ्रेम पर हम लोग देख ही रहे हैं कि वो एक रेजिस्टेंस का एरिया है, मार्केट यहाँ से कितनी ही बार नीचे की तरफ गिरी है।
हमें सिर्फ एक कॉन्फिडेंस चाहिए होता है, एक, एक ऐसा लेवल चाहिए होता है जहाँ से हम लोग अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर पाएँ। प्राइस को हमेशा अपने पॉइंट ऑफ एक्शन के पास से देखो, उसको इन बिटवीन यहाँ कहीं नहीं, सिर्फ जहाँ से मार्केट हमारी गिर रही है ना उस जगह से देखो। किसी इंडिकेटर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, किसी तरह के थर्ड पार्टी आपको कंफर्मेशन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। प्राइस एक्शन से is enough, price action काफ़ी है आपके लिए। बिल्कुल टॉप से हमने इसके अंदर अपनी एंट्री बनाई है और आज का जो टारगेटेड एरिया हमने इसमें मान करके चल रहे हैं, ये कल की 325 की कैंडल का जस्ट हाई हमारा आज का टारगेट होगा। हम वेट कर रहे हैं कि प्राइस अगर यहाँ तक आएगा ना तो चुपचाप हम यहाँ से बाहर निकल जाएंगे, जितना भी प्रॉफिट हो रहा होगा वो लेकर के। और आर आर के अकॉर्डिंग अगर देख करके चलें तो वन इस टू थ्री से थोड़ा सा ही ज़्यादा है, कुछ बहुत बड़ा आर आर रेशियो नहीं, हाँ one is to three, three का ही समथिंग है, one is to three point eight, three point one eight. Okay, breakout करेगा तो हो सकता है नॉन नाइन फिफ्टीन के जस्ट लो तक भी आ जाए, लेकिन नहीं, इतना वेट नहीं करेंगे। देखिए प्राइस नीचे ही आ रहा है, टेन थाउजेंड के अराउंड चल रहे हैं हम लोग प्रॉफिट। चलिए देखते हैं, बाहर निकलते तो फिर आपको इन्फॉर्म करते हैं। अभी का प्रॉफिट हमारा टेन थाउजेंड चल रहा है, कोई मूवमेंट होता है इसके अंदर तो फिर आपको इन्फॉर्म करते हैं। सो यहाँ से अब हम लोग एग्जिट मारते हैं बिकॉज अब मूवमेंट्स थोड़े ठीक नहीं लग रहे और ये स्टॉपिंग एरिया बन जा रहा है। यहाँ से प्राइस के अंदर कोई बड़ा मूव एक्सपेक्टेड नहीं है। और ये कैंडल जो बन रही दो बजकर पच्चीस मिनट की कैंडल है, लगभग दो तीस पर ही पूरी कैंडल अपनी बन करके कंप्लीट हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। सो इस वक्त का अपना प्रॉफिट ट्वेल्व थाउजेंड टू हंड्रेड के अराउंड चल रहा है। सो ऑर्डर बुक में चल के सबसे पहले तो यहाँ पर हम लोग कैंसिल करते हैं stop loss. Okay, and position book one two seven nine point three five, तो square of N S C one two seven nine three five, two five हो गया। चलिए दस पैसा भी क्यों छोड़े, <laughs> टू फाइव लिख देते हैं, टू ज़ीरो हो गया। ओके, आराम से निकल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से निकलेंगे यहाँ से, कोई जरूर लीजिए निकल गया, सारी क्वांटिटीज़ निकल गई, पाँच सौ तीस क्वांटिटीज़, eleven thousand two hundred thirty six rupees का प्रॉफिट है, eleven thousand two hundred thirty six rupees का प्रॉफिट है। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, eleven thousand, eleven thousand two hundred thirty six and order book, order book, order book, order book, overall one two seven nine two zero. ठीक है, जितने पर लगाए थे उतने पर ही ऑर्डर मिला हमको। तो कोई भी क्वांटिटीज़ अपने पास नहीं, सारी निकल चुकी हैं। और पोजीशन बुक में ओवरऑल जो आज का हमारा प्रॉफिट है twelve, eleven thousand two hundred crore है, which is enough. Intraday trading session के अकॉर्डिंग एक डिसेंट सा प्रॉफिट हम लोगों ने ग्रैब किया और बिना किसी टेंशन के, ना ही हमें यहाँ पर कोई प्रीमियम डीके होने की दिक्कत है, ना ही यहाँ पर किसी तरह की हड़बड़ी है कि एक कैंडल का प्रॉफिट ले लें, दो कैंडल का प्रॉफिट लेकर के निकल जाए। नहीं, एक जगह पर अपनी एंट्री ली है, एंट्री ले लेने के बाद में एक हमारा एग्जिट पॉइंट है, देखिए उसी जोन के पास में हम निकल गए और अप साइड पर हमारे एंट्रीज के पॉइंट्स थे, यहाँ से हमने इसको उठाया और बाहर की तरफ निकल गए। ओवरऑल अगर हम आज के ट्रेड को अगर समराइज़ करते हैं तो मेरा ये आज का ट्रेड एक तरह से रिट्रेसमेंट का ट्रेड था कि प्राइस अप साइड की तरफ मूवमेंट लगभग दिखा दिया है और अब ये नीचे की तरफ का मूवमेंट हमें शो कर रहा है, क्योंकि ये एरिया एक रेजिस्टेंस का, हाई रेजिस्टेंस का जोन है।
अप साइड की निकल, अप साइड की तरफ में भी चांसेस निकल सकता है, but chances are very low कि प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जाए। और यहाँ से जो हमें सिम्टम्स मार्केट ने इस वाली जगह से और प्रीवियस जोन्स को एनालाइज करके जो चीज़ हमको लगी कि प्राइस का अप साइड की तरफ जाना मुश्किल ही लग रहा है, क्योंकि वॉल्यूम एंड प्राइस दोनों ही मिलकर के कंफर्म कर रहे हैं कि प्राइस यहाँ से अभी डाउनफॉल में दिखा सकता है। सो हमने जस्ट कल की जो सबसे लास्ट कैंडल थी इसको उठा करके यहाँ से अपना ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया और यहाँ से हम लोग पूरी तरह से बाहर हैं। 945 की जो कैंडल हम आपको बोलते हैं कि 945 की कैंडल के नीचे भी मार्केट ने आकर के यहाँ पर हमें क्लोजिंग दे दी, ये भी एक तरह का कंफर्मेशन था। और प्राइस ने अप साइड की तरफ से भी हम लोगों को अच्छे खासे कंफर्मेशन, हम बार बार बोल रहे हैं ना कंफर्मेशन, आप इसको 3 मिनट्स के टाइम फ्रेम पर देख लो, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, है ना, सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। यहाँ पर कई सारी फॉर्मेशंस बन रही है, मदर कैंडल बन रही है, इसका भी ब्रेकआउट अप साइड की तरफ ना होकर के नीचे की तरफ ही हो रहा है। और इसके अलावा देखिए जैसे ये ग्रीन कैंडल बनी है, तो यहाँ पर बहुत अच्छे कंफर्मेशन थे जिससे कि हम लोगों ने अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया। और जो स्विंग्स लग गए थे इसके ऊपर तो फिर मार्केट निकली ही नहीं, है ना। तो दैट्स वाई यहाँ पर हम लोगों ने अपना टारगेट बुक किया और इसी जगह से हम लोगों ने अपना सो दैट्स वाई यहाँ पर हम लोगों ने अपनी एंट्री ली और इस जगह पर चुपचाप बाहर निकल गए। अब आप देख लीजिएगा कि मार्केट का जो मूव है यहीं से साइडवे होकर के कहिए तो रह जाए, आधे घंटे की तो बात है, यहीं से कहिए तो साइडवे हो जाए या फिर यहाँ से अप साइड की तरफ चला जाए, पॉसिबिलिटीज़ है। So thanks and I hope कि आज की वीडियो आपको समझ में आया होगा, अच्छा लगा होगा, आपने इससे कुछ ना कुछ सीखा ज़रूर होगा। Thanks and we will meet again. कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले एक जो सबसे पहली चीज़ किसी भी ट्रेडर को करनी चाहिए, आप चाहे जिस भी सेगमेंट को ट्रेड कर रहे हो, आप निफ्टी को, क्रिप्टो को, करेंसी को, आप एम सिक्स में ट्रेड कर रहे हो, इवन डेरिवेटिव्स भी ट्रेड कर रहे हो, तो कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले एक सर्टेन पॉइंट ऑफ लेवल होता है कि जहाँ पर प्राइस जाएगा हम तभी अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। इस पर जाने के लिए हायर टाइम फ्रेम के उन इंपॉर्टेंट लेवल्स पर जाने के लिए, पॉइंट ऑफ एक्शंस पर जाने के लिए मेथड्स ऑफ मेथड्स हमने आपको बता रखे हैं, बहुत सारे मेथड्स दिए हैं। अब इसमें कई बार ये क्वेश्चन हमसे पूछा जाता है कि आपने इतने सारे मेथड्स बताए हैं, आप कौन सा यूज़ करते हो, पहला। दूसरा जो क्वेश्चन आता है कि कितने सारे मेथड्स आपने बताए, इसमें हम कौन सा मेथड यूज़ करें, है ना। ये दो मेजर क्वेश्चंस होते हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो ये कि जितने भी हमने मेथड्स आपको बताए हैं उसमें से जो आपको सबसे बेस्ट लगता हो, आपको जो सबसे अच्छा लगता हो, वो मेथड उठा करके बस उसके ऊपर प्रैक्टिस स्टार्ट कर दो और ट्रेड एग्जीक्यूशन स्टार्ट कर दो। दूसरा, हम किसके ऊपर काम करते हैं, तो जब भी जिस भी स्टॉक को हम देखते हैं कि वो हमें ट्रेड करना है, लाइक कि हमारी वॉच लिस्ट में आज मेरे लेवल पर कौन सा स्टॉक है, हम उसको देख लेते हैं कि ओके ये मेरे लेवल पर है, या पर्टिकुलर कोई भी स्टॉक ट्रेडेबल है, अंबुजा सीमेंट है, ये ट्रेडेबल है, चलो हम इसको ट्रेड करते हैं। अब हमें ये देखना होगा कि हायर टाइम फ्रेम पर इस स्टॉक के अंदर किस सिस्टम के थ्रू ट्रेड एग्जीक्यूशन हो सकता है। तो हम मेथड्स अपने चेंज कर करके ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। लेकिन बहुत बार आप सभी मेथड्स में एक चीज़ें कॉमन देखोगे कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट अगर हम कर रहे हैं तो उसके ऊपर मेरा हायर टाइम फ्रेम का एक लेवल होगा। उस हायर टाइम फ्रेम के लेवल के ऊपर, हायर टाइम फ्रेम का लेवल निकाल लेने के बाद में लोअर टाइम फ्रेम पर हम उसके अंदर जाते हैं और वहाँ पर अपना एंट्री आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं। सो हायर टाइम फ्रेम का फर्स्ट लेवल पहला स्टेप होता है और सेकंड लास्ट स्टेप होता है हमारा लोअर टाइम फ्रेम पर आकर के अपने एंट्री के कंफर्मेशंस ले लेना। दैट्स इट, इतना है। हाँ, ये होता है हायर टाइम फ्रेम पर अगर हमें लेवल निकालें तो किन मेथड से हम निकाल रहे हैं, इसके ऊपर आज हम एक डिस्कशन करेंगे और पर्टिकुलर आज के सेशंस में हम इस चीज़ को समझने की कोशिश करेंगे कि स्मार्ट मनी अगर किसी भी एक सर्टेन पॉइंट पर एक्टिव हो रही तो वो पॉइंट कौन सा हो सकता है, किस एक जगह पर स्मार्ट मनी एक्टिव हो सकती है, कहाँ पर, कहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट करना हमारे लिए बहुत ज़्यादा प्रॉफिटेबल हो सकता है। प्रॉफिटेबल इन द सेंस कि अगर हम उस एक जगह से ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं तो ट्रेड के लॉस में जाने के चांसेस कम रहते हैं, आप प्रॉफिट ही करोगे उस जगह से। इसके लिए एक दो चार्ट्स के ऊपर भी हम एग्जाम्पल लेंगे। एक लेवल हम निकाल करके रख लेते हैं, ये मेरा प्री डिफाइंड एरिया होगा, ये प्री डिफाइंड लेवल है। इसको निकालने के लिए पास्ट का हमने कुछ एक डाटा रीड किया, अभी जब चार्ट्स के ऊपर चलेंगे तो देखेंगे उसको। ये मान के चलिए आप कि डे टाइम फ्रेम का अपना ये कोई लेवल है जिसके थ्रू हमने इस एक लाइन को आगे की तरफ बढ़ा दिया है, ड्रॉ किया है। अब सेकंड पार्ट आ जाता है लोअर टाइम फ्रेम का। तो क्योंकि ये हमारे किसी हायर टाइम फ्रेम की कैंडल का हाईएस्ट पॉइंट है जिसको कि हमने ड्रॉ करके आगे का एरिया निकाल लिया है। Trading is nothing but future में होने वाले मूवमेंट्स को एक्सपेक्ट करके उसके ऊपर अपना रिस्क एंड मनी को मैनेज करते हुए डिसीजन लेना, ये एक प्रॉफिटेबल ट्रेडर की परिभाषा होती है। हमें मालूम है अंबुजा सीमेंट आज के दिन अप में जाएगा या नीचे की तरफ गिरेगा, कोई नहीं जानता, कोई नहीं जानता कि ऊपर जाएगा या नीचे जाएगा। हाँ, अपनी टेक्निकल एनालिसिस के थ्रू हम ये पता लगाने की कोशिश करते हैं, ये चीज़ एज्यूम करने की कोशिश करते हैं कि प्राइस हमारा अप साइड की तरफ मूव दिखा सकता है या फिर डाउन साइड की तरफ मूव दिखा सकता है। ये प्रोबेबिलिटी हम देखने की कोशिश करते हैं। जो जितनी अच्छी प्रोबेबिलिटी लगा पाता है वो उतनी ही अच्छी तरह से ट्रेड एग्जीक्यूट कर पाता है। अच्छे ट्रेडर्स भी कई बार फेल हो जाते हैं क्योंकि वो ना तो रिस्क को मैनेज करते हैं और ना ही मनी को मैनेज करते हैं और बहुत एग्रेसिव होंगे। उनको एक बार अगर ये लगा, उनको एक बार अगर ये एहसास हुआ कि प्राइस की जो मूवमेंट्स है वो अप साइड की तरफ वो कंसीडर कर रहा है और उसने ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया, क्योंकि वो बहुत अच्छा ट्रेडर है, उसके ट्रेड ज़्यादातर ट्रेड्स प्रॉफिट में ही जाते हैं, बहुत कम ही ऐसे ट्रेड होंगे जो उसके लॉस में जाएंगे। तो जिसमें जिसमें भी, क्योंकि मनी मैनेजमेंट देखिए नहीं पर है वो अच्छा ट्रेडर, मनी मैनेजमेंट उसके पास नहीं तो वो मार देता है यहाँ पर जितना भी उसको उसका ब्रोकर बोलता है उतनी सारी क्वांटिटीज वो मार, तो कुछ ट्रेड्स उसके प्रॉफिट में चले जाते हैं, बहुत अच्छा लगता है। लेकिन अब जब लॉस होता है तो वो भी ज़रूरी थोड़ी ना है कि अगर लगातार प्रॉफिट, अब जैसे लास्ट पी एन एल हमने अपलोड किया अपना, आप उसको देखोगे तो तीन तीन चार चार ट्रेड लगातार हमारे लॉस के हैं।
अब इसमें क्या होगा कि उसने एक ट्रेड में लॉस किया, यहाँ से मान लीजिए उसने लॉस कर दिया, ये लॉस था इसका दस हज़ार रुपये का। अब जब ये सेकंड ट्रेड मारेगा, क्योंकि टेक्निकली ये सही है तो इसे अपनी टेक्निक्स के ऊपर बहुत ज़्यादा भरोसा है, तो ये सोचेगा कोई बात नहीं, एक ही ट्रेड तो गलत हुआ है, दूसरा ट्रेड मारे उसमें प्रॉफिट हो जाएगा। क्योंकि फर्स्ट ट्रेड में जो उसने लॉस किया था वो दस हज़ार का था, अब सेकंड ट्रेड में जो वो लॉस लेने को आया था उसने बीस हज़ार का कर दिया। हालांकि price movements percentage wise same है, लेकिन ये सोच क्या रहा है कि लास्ट जो मेरा दस हज़ार रुपये का रिस्क है ना, ये हमारा कवर होना ही चाहिए, तो उसने अपना रिस्क बढ़ा दिया। हुआ क्या कि सेकंड ट्रेड भी आपका उसमें चला गया लॉस में, तो जिसकी वजह से सिर्फ दो ही उसने ट्रेड किए, लेकिन पास्ट के पाँच से ट्रेड में जितने भी उसने प्रॉफिट किए सब चले गए। फिर देख रहा है तीसरा ट्रेड इसने मार दिया और यहाँ पर रिस्क फिर से बढ़ा दिया, क्योंकि इसे इन दोनों ही ट्रेड्स के लॉसेस को कवर करना है। तो इस तरह से बहुत अच्छी टेक्निक्स आपके पास है, फिर भी रिस्क और मनी नहीं है, रिस्क और मनी मैनेजमेंट नहीं है तो गड़बड़ हो जाएगा। फिर इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना पड़ता है हर एक ट्रेडर को। आप टेक्निकली आप स्ट्रांग हो या टेक्निकली आप वीक, वीक नहीं बोल सकते, टेक्निकली आप अपने आप को समझने की कोशिश कर रहे हो, एक सही सिस्टम खोज रहे हो या फिर बनाने की कोशिश कर रहे हो। दोनों ही कंडीशंस में मनी और रिस्क को मैनेज करते हुए चलना ही एक प्रोफेशनल ट्रेडर का काम हो। टेक्निकली आप एक बार गलत हो जाओ चलेगा, लेकिन मनी मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग आप गड़बड़, मार्केट बर्दाश्त नहीं करती इस चीज़ को। अब यहाँ पर हमारा एक कोई पॉइंट बन गया है हायर टाइम फ्रेम का। ओके, अब देखिए स्मार्ट मनी करता क्या है, वो जब भी देखेगा कि प्राइस अब मेरा किसी एक सर्टेन पॉइंट पर पहुंचने वाला है, यहाँ पर हमें मालूम है ना कि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है। अब इस जगह पर स्मार्ट मनी आपको ट्रैप करने की कोशिश करेगा। ट्रैप करने से हमारा मतलब ये है कि प्राइस उस लेवल पर जाएगा ही नहीं। अभी इसका एक काफ़ी अच्छा एग्जांपल हम आपको दिखाएंगे कि प्राइस आपका इस वाले एरिया पर जाएगा ही नहीं। हो सकता है प्राइस इसके ऊपर रहे या हो सकता है प्राइस इसके नीचे रहे। एक मूव यहाँ पर हो सकता है कि प्राइस आपका सपोर्ट बना दे। अगर कैंडलस्टिक वाइज हम चल रहे हैं तो मे बी चांस है कि प्राइस इस जगह पर आपको सपोर्ट फॉर्म करते हुए दिखाते हैं। सपोर्ट्स के कई सारे फॉर्मेशंस होते हैं। जनरली जो हम बोलते हैं कि कई सारी फॉर्मेशंस लाइक ग्रेवस्टोन डोजी हो गई, इन्वर्टेड हैमर है या फिर हैंगिंग मैन वगैरह, ये सब सिंगल कैंडल्स की फॉर्मेशंस हैं। इसके अलावा पेयर ऑफ कैंडल्स होती हैं। कई सारे प्राइस एक्शंस के टूल्स भी हैं जो यहाँ पर हम लोग सपोर्ट के लिए यूज़ करते हैं। उनके सबके ऊपर हम ध्यान नहीं देंगे, लेकिन इतना समझिए, सिंपल अगर हम देख करके चलें तो एक मदर कैंडल, ओके, ये मदर कैंडल मेरी फॉर्म हो गई। अब जैसे ही प्राइस मदर कैंडल के लो को तोड़ेगा ना, आप यहाँ से क्या करते हो कि बाई कर देते हो, सॉरी शॉर्ट मार देते हो, आपने एग्जीक्यूशन कर दिया यहाँ पर, क्योंकि प्राइस ने सपोर्ट ब्रेक किया है ना। ये कर देने के बाद में आपको ये नहीं मालूम है, क्योंकि ये जितना भी एक्शन आपने भी किया है ये सब लोअर टाइम फ्रेम पर किया है, एक्चुअली हायर टाइम फ्रेम पर तो आपने मार्किंग की ही नहीं है। बट स्मार्ट मनी ये देख रहा है रियल मूवमेंट तो जो होनी है वो यहाँ से होनी है, लेकिन इसके पहले ही उसने क्या किया, इसी एक जगह से आपको ट्रैप करने की कोशिश की, एक मदर कैंडल फॉर्म कर दी। कई सारी फॉर्मेशन आप देखते होगे ना, डो आपकी इंगल्फिंग कैंडल हो गई, मदर कैंडल हो गई, आपके ट्रिपल टॉप या डबल बॉटम वगैरह हो गया, ये सब प्राइस एक्शंस में आ जाएगा। फिर वो स्ट्रक्चर्स फॉर्म होने लगते हैं वहाँ पर। पेयर्स ऑफ कैंडल्स के ब्रेकआउट यहाँ पर दिखाएगा आपको कि प्राइस आपका नीचे की तरफ जा सकता है, लो शॉर्ट कर दो, और अगर शॉर्ट नहीं किया तो आपको लॉस हो जाएगा। इस तरह की साइकोलॉजी कुछ मार्केट के अंदर चलने लगती है। तो एक लेवल पर पहुंचने से पहले प्राइस आपको कुछ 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 ट्रैप करने लगता है, और जैसे ही इसके अंदर आप अपनी पोजीशंस लोगे, यहाँ से आपने अपनी पोजीशन ली शॉर्ट के लिए, थोड़ी देर तो वो प्रॉफिट दिखाएगा, बाद में फेल। ये एक्चुअली लोअर टाइम फ्रेम पर फिल किया गया। अगर आपने यहाँ पर देखा होता कि हायर टाइम फ्रेम पर क्या हो रहा है, एक्चुअली स्मार्ट मनी कर क्या रहा है, बहुत ज़्यादा चांस है आपने इस हायर टाइम फ्रेम की कैंडल को मार्क करके रखा हो। होने दीजिए इस जगह पर जितना भी ब्रेकआउट हो रहा है होने दीजिए। हमें जो मूवमेंट्स करनी है वो इस एक जगह से ही करनी है, इसके अलावा कहीं पर भी ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेगा एक ट्रेडर, वो नहीं करेगा, क्योंकि उसको मालूम है अगर हमने किया तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा चांस है कि फिर लॉस हो जाएगा ना। कहने की चीज़ क्या है, स्मार्ट मनी हमेशा आपको पकड़ने की कोशिश करेगा। लिक्विडिटी जोन्स जो बोलते हैं ना, एक रिटेलर के पास सबसे ज़्यादा पैसा होता है, सिर्फ एक रिटेलर के पास। आप कहिए कि कोई बहुत बड़ा हेज फंड है या फिर बैंक्स हैं, एक लॉजिक के अकॉर्डिंग जो सबसे ज़्यादा पैसा होता है वो एक रिटेल ट्रेडर के पास होता है। वो हमसे लेता है पैसा, उसके बाद में अपनी जेब में डालता है। इस तरह की साइकोलॉजी चलती है। अब कहाँ पर सबसे ज़्यादा रिटेलर को ट्रैप किया जाए, क्योंकि भाई <laughs> ये तो हर जगह चल रहा है ना, गवर्नमेंट भी हम ही लोगों से पैसा ले रही है। हालांकि गवर्नमेंट के पास बहुत पैसा है, लेकिन आ हम ही लोगों के पास रहा है, तो सबसे ज़्यादा पैसा है पब्लिक के ही पास में जितना भी है, क्योंकि वो हमसे ही ले रही है। इसी तरह से मार्केट के अंदर आप आ जाओ तो मार्केट में भी एक रिटेलर के पास ही सबसे ज़्यादा पैसा है। रिटेलर्स कई सारे हैं, ऐसा नहीं कि हमारे पास बहुत पैसे नहीं, कई सारे रिटेलर्स हैं, उनको मिला करके एक बड़ा अमाउंट बनता है। तो जितने ज़्यादा रिटेलर्स को ये ट्रैप करता है स्मार्ट मनी, जितने ज़्यादा रिटेलर्स को ट्रैप करेगी उतना ही फ़ायदा इसको होगा। हमें अगर इन रिटेलर्स से ट्रैप अपने हम खुद को, हम लोग अगर अपने आप को बचाना चाहते हैं तो इनकी चाल को समझना पड़ेगा। ये देखने के लिए थोड़ा सा ब्रॉड लेवल्स पर आकर के अपनी एनालिसिस करनी पड़ेगी। हायर टाइम फ्रेम पर ही लेवल्स है ना, ये ऐसे नहीं कि बस दो चार दिन ट्रेडिंग करके या एक दो साल की ट्रेडिंग करके हम आपको ये सब लेक्चर दे रहे हैं, बता रहे हैं। एक्चुअली मार्केट में ये सारी चीज़ें हम पिछले कई सालों से देख रहे हैं। आप इसके ऊपर ट्रेडिंग करो, आप इसके ऊपर प्रैक्टिस करो। आज के सिस्टम में, आज की वीडियो में हो सकता है हम आपको कोई trading strategy, एंट्री या स्टॉप लॉस वगैरह ना बताएं, लेकिन फिर भी ये वीडियो इंपॉर्टेंट होगा, इसको आपको पूरा सुनना चाहिए। वीडियो अगर अच्छा लगता है तो लाइक करो, कमेंट करो, चैनल पर थोड़ा सा आप सपोर्ट देखो, बिकॉज जितनी मेहनत हम करते हैं उसके अकॉर्डिंग हमें रिस्पॉन्स नहीं मिलता है। बहुत ज़्यादा हो सकता है तो पीपीटी पर पढ़ा देंगे, नहीं तो फिर आपको वीडियो रिकॉर्डेड दे देंगे, पढ़ो जा करके। फीस दे करके आप इस तरह की चीज़ें नहीं ले सकते। अब मेरे पास ये एक लेवल निकल आया, अब हम देख रहे हैं कि यहाँ पर हमें ट्रैप किया गया, फिर यहाँ से प्राइस क्या करेगा, अप साइड की तरफ जाता है। यहाँ से आप ट्रैप हुए, यहाँ से प्राइस ने आपकी जितनी भी लिक्विडिटी थी उसको लिया, लिक्विडिटीज़ यहाँ पर ग्रैब की गई, और फिर से हो सकता है यहाँ से प्राइस आपको क्या दिखा है कि अब ये ऊपर की दिशा में जा रहा है। फिर से आपको दिखा दे कि रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट हो रहे हैं और प्राइस में भी अब अप साइड की तरफ निकले। अगेन क्या हुआ कि इसने फिर से आपका स्टॉप लॉस लिया। अब एक रिटेलर सोचता है कि हमें नहीं आता कुछ, हमें कुछ नहीं आता, क्योंकि हम जो कर रहे हैं उसका जस्ट अपोजिट हो रहा है, एक्चुअली अपोजिट किया जा रहा है। और एक प्रोफेशनल हमेशा ये सोचता है कि उसके ट्रेड करने की एक सही जगह क्या होगी। ये साइकोलॉजी है, देखिए ये चलती रहती है दिमाग में, आप इसको नहीं सोचोगे तो बच नहीं सकते, इसे सोचना ही पड़ेगा स्टेप बाय स्टेप ना। आप कहिए कि फर्स्ट स्टेप में ही आप हो, शुरुआत में ही हो, आप इसके ऊपर सोच रहे हो तो, तो फिर तो बेईमानी होगी, आप नहीं समझ पाओगे इसको। टेक्निकली तो स्ट्रांग होना पड़ेगा, बट टेक्निकली स्ट्रांग हो जाने भर से ही काम नहीं चलेगा। फिर उसके आगे आपको अपनी साइकोलॉजी को मजबूत करना होगा, थोड़ी सी तिरछी निगाह डालनी होगी, थोड़ा सा चालाक बनना होगा। सामान कब हमको जो माल है वो कब महंगा मिल रहा है, कब सस्ता मिल रहा है, इस चीज़ को भी देखना होगा, समझना होगा, तब तो कुछ काम होगा ना आगे, वरना टेक्निकली स्ट्रांग जाओ करके बैठ जाओ। तो इन सारी चीज़ों को आपको देखना होगा। अब देखिए इतने सारे लेवल्स हमने इस तरह के मूवमेंट्स हुए यहाँ पर। एक चीज़ जो यहाँ पर सबसे ज़्यादा फोकस में रखने वाली है वो ये है कि प्राइस में जितने भी ट्रैप्स होते हैं वो आपके लेवल के पास में जाकर के मार्केट करने की कोशिश करती है। हमें बस ये देखना है, अभी जैसा हमने बताया, हमें बस ये मालूम होना चाहिए कि प्राइस एक लेवल पर जाने के बाद में, एक जगह पर जाने के बाद में किस तरह के मूवमेंट्स दिखा रहा है या कहाँ पर इसके अंदर ट्रैप्स हो सकते हैं। अब ये चीज़ अगर हमको मालूम है कि मेरे लेवल के पास में जाने से पहले प्राइस अगर हमारे लेवल को नीचे की तरफ ब्रेकआउट कर रहा है तो ये ट्रैप है, ये सिंपली ट्रैप है। हम तो वेट करेंगे ना कि प्राइस जाने दो, up side up side up side, और यहाँ पर जाकर के हम लोग अपने एंट्रीज के कंफर्मेशंस लेते हैं। ये तो कैंडलस्टिक्स का हो गया। दूसरा, आप इसी जगह पर आप देख करके चलो कि प्राइस एक्शंस के थ्रू, यानी कि कुछ मार्केट स्ट्रक्चर्स अगर फॉर्म हो, जैसे लोअर लोज लोअर हाइज। अब क्या देख रहे हैं ना कि प्राइस यहाँ से सपोर्ट को ब्रेक कर रहा है। ये एक्चुअली सपोर्ट्स के ब्रेकआउट नहीं है, प्राइस में मे भी ये ट्रैपिंग है, क्योंकि हमें मालूम है कि कोई भी बड़ा मूवमेंट अगर आएगा तो उसके लिए ये, ये वाली कैंडल वेरी इंपॉर्टेंट, और अगर नहीं तो फिर हम लोग यहाँ पे एग्जीक्यूशन नहीं करेंगे, क्योंकि साफ साफ दिख रहा है इस जगह पर स्मार्ट मनी हमें ट्रैप करने की कोशिश कर रही है। बहुत बार ऐसा होगा कि यहाँ पर हो प्राइस और यहाँ से नीचे गिर जाए, तो जाने दीजिए ना उसको, हमारे किसी काम का नहीं है। हो सकता है हम लोग गलत भी हो सकते हैं, प्राइस यहाँ पर ना जाए, वो यहाँ से सीधे नीचे की तरफ गिर जाए, हम लोग नहीं करेंगे, काम नहीं करेंगे उसके ऊपर। आप देख लो कोई भी ट्रेड अगर हम एग्जीक्यूट करते हैं ना तो उसका एक पर्टिकुलर पॉइंट होता है, एक पर्टिकुलर एरिया होता है, उस जगह से ही उसके ऊपर काम होगा। अब यहाँ से जैसे ही प्राइस हमारा अप साइड की तरफ जाकर के इस जगह पर हमें मूवमेंट्स दिखाएगा, सपोर्ट के ब्रेकआउट के या फिर रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट के। अब हम जाकर के इस जगह पर कोई एक काम करते हैं या कोई एग्जीक्यूशन करते हैं।
समझ गए ना? तो कुल मिलाकर के कोई भी ट्रेड अगर आपको एग्जीक्यूट करना है तो ये देख लो कि क्या एक broad analysis higher time frame के लेवल के ऊपर आपने कोई कैंडल्स मार्क की है या नहीं करी, नहीं की है, क्योंकि स्मार्ट मनी हमेशा ये देखेगा कि किस जगह पर सबसे ज़्यादा लिक्विडिटी आ सकती है, वो लिक्विडिटी लेने की कोशिश करेगा। वो ज़्यादा से ज़्यादा आपके हायर टाइम फ्रेम के पास में जैसे ही प्राइस आएगा ना, आपको ट्रैप करने की कोशिश करेगा। लेकिन हमें मालूम है कि इस जगह पर यहाँ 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 यहाँ, इस जगह पर यहाँ यहाँ आप ट्रैप हो सकते हो, लेकिन ये कुछ ऐसी जगह है जहाँ पर ट्रैप होने के चांसेस आर वेरी लो, बहुत कम चांस होते हैं। आप देखिए सीधे हम लोग चलते हैं चार्ट्स के ऊपर, चार्ट्स पर समझने की कोशिश करेंगे। जैसे अंबुजा सीमेंट है, आप अंबुजा ले लो, या फिर ये तो कुछ ज़्यादा ही स्टॉक, कोई और दूसरा स्टॉक ले लेते हैं, अशोक लेलैंड ले लेते हैं। अब इसके ऊपर हम लोग वॉल्यूम्स काउंट कर लेते हैं। लेवल्स मार्क करने के लिए हमने क्या क्या आपको बताया है, बहुत सारे सिस्टम्स थे ना। अब इसमें सबसे सिंपल अगर हम देखें तो यहाँ पर हमें Falling Rose पैटर्न दिख रहा है, यहाँ पर वी आर एल दिख रहा है। कुछ नहीं करिए, हम चुपचाप चलिए V R L X V R L के थ्रू अपना लेवल मार्क। क्या हुआ, हमने सिर्फ वॉल्यूम को देखा है, एक्स वी आर एल के थ्रू अपना ये लेवल हमने मार्क कर लिया, सिर्फ वॉल्यूम के पर्पज से। तीनों वॉल्यूम्स बनी हुई हैं। अब इन वॉल्यूम्स ने हमें एक सपोर्ट दे दिया, हमने तो प्राइस को देखा भी नहीं, हमने सिर्फ वॉल्यूम को देखा और जस्ट एक दो तीन तीनों कैंडल्स का जो लो था हमने उसको मार्क कर लिया। इसके अपने रूल्स हैं, रेगुलेशन है, उसके अकॉर्डिंग हमने अपना लो मार्क कर लिया। अब इस लो के पास में देखिए क्या हो रहा है, प्राइस सपोर्ट ले रहा है, अप साइड की तरफ मूव, इस कैंडल का लो लगा, फिर बाद में प्राइस ने यहाँ पर एक मूवमेंट दिखाया, लो अगेन हाई और फिर से लो, लो के बाद में मार्केट हमारी नीचे गिर गई। अब हम लोग अगर अपनी इस लाइन से हट करके ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे, अगर इस लाइन से हट के ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे तो मे बी चांस है फिर हम लोग ट्रैप हो सकते हैं इसके अंदर। अब देखिएगा यहाँ पर मार्केट ने क्या किया होगा, ये डेट क्या है, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ फेब, या इस जगह पर आइए देखिए, हम आपको ट्वेंटीथ फेब और ट्वेंटी सेकेंड ऑफ फेब, इन दो दिन में जो मूवमेंट्स में अपनी इस लाइन के पास में इसके थ्रू स्मार्ट मनी किस तरह के मूव्स कर रही है, या स्मार्ट मनी किस तरह के मूवमेंट्स करती है, इसके ऊपर एक एनालिसिस करने की कोशिश करेंगे। देखिए ट्वेंटी फरवरी पे आ जाते हैं। अब इस जगह पर अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, जस्ट ऐसे जूम कीजिए कि one forty six point double five ये रेंज, ये लेवल है ही नहीं अपने पास और हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना। अगर ये हमारे पास लेवल नहीं है तो हमको तो यही मालूम है ना कि यहाँ पर अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो फिर हम कर देंगे। कौन कौन से सिस्टम्स हो सकते हैं ट्रेड एग्जीक्यूट करने के, कौन कौन से? देखिए सबसे पहला नाइन फिफ्टी, नाइन फिफ्टीन के नीचे जैसे मार्केट निकली आप ट्रेड मार दोगे, काफ़ी लोग करते हैं ना, ट्रेड मार देंगे। या फिर हो सकता है जैसे ही कल का डे लो ब्रेक हो आप ट्रेड मार दो, यहाँ से प्राइस नीचे की तरफ जाए और यहाँ से सपोर्ट लेकर के फिर सीधे ऊपर गया ना, इस जगह पर भी स्टॉप लॉस जाएगा। आप नाइन फिफ्टीन के नीचे आप ट्रेड मार रहे हो, प्राइस नीचे की तरफ गया, थोड़ा सा दो कैंडल बनी, इसके बाद में फिर साइड में और फिर से प्राइस ऊपर। अगर यहाँ पर भी आपने ट्रेड नहीं मारा तो आई एम श्योर कि आप इस जगह पर बहुत ज़्यादा हद तक चांस है कि आप ट्रेड मार दो। यहाँ पर एक मदर कैंडल फॉर्म हुई, अगर प्राइस के ब्रेक जैसे ही नीचे की तरफ निकला आपने ट्रेड मार दिया और अगेन प्राइस ऊपर।
ये सारे के सारे ट्रैप होते हैं। और ये जितने भी कल का डे लो 915 या फिर ये वाला जो मूवमेंट अभी हमने आपको बताया, आप इससे अगर बचना चाहो तो मालूम कैसे बच सकते हो। हमें मालूम है कि हायर टाइम फ्रेम पर अपने पास एक एरिया है, जैसे कि 146 प्राइस इस जगह पर आया है, अब हम यहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे और इसके बाद में ये जितनी भी कैंडल्स बन रही हैं, 1 2 3 4 5 जितनी भी कैंडल्स बन रही है मेरे किसी काम की नहीं है। हम क्यों उसको छुएंगे? क्योंकि स्मार्ट मनी जो एंटर कर रही है वो इस एक जगह से ही ट्रेड के अंदर एंटर करती है। जो pre defined higher time frame के बड़े लेवल्स होते हैं ना, उस जगह से स्मार्ट मनी एंटर होने की कोशिश करती है। तो हमें क्या करना है, बड़ी मछली के नीचे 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 छोटी मछलियाँ निकल जाएंगी, आसान रहेगा ना। अब देखिए यहाँ पर वॉल्यूम्स कम हो रही हैं, प्राइस ऊपर से नीचे की दिशा में आया, वॉल्यूम्स कम हो रही हैं, एक बड़ा मूवमेंट आया, ठीक है। फिर से देखिए प्राइस हमारा नीचे की दिशा में आया, वॉल्यूम्स कम हो रही हैं। क्या क्या देख सकते हैं चीज़ हम लोग यहाँ पर कि प्राइस तो मेरा नीचे आ रहा है बट एक्चुअली ये वीक नहीं है, एक तरह का डाइवर्जन है। प्राइस हमारा नीचे की तरफ तो आ रहा है बट एक्चुअली ये वीक नहीं है, यहाँ पर भी डाइवर्जन है। अब इस जगह पर वॉल्यूम्स आई हैं, आप बताइए क्यों वॉल्यूम्स आई होंगी यहाँ पर? क्या अगर ये डाइवर्जन है, अगर ये डाइवर्जन है तो क्या ये ट्रैप नहीं है? हम इसको ट्रैप नहीं समझ सकते कि देखिए एक रिटेलर क्या सोचेगा जो वॉल्यूम्स के थ्रू ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहा है, वो यही सोचेगा ना कि यहाँ पर वॉल्यूम्स तो यार कम हो रही हैं, यहाँ पर प्राइस भी नीचे आ रहा है, ओके यहाँ पर वॉल्यूम्स आ गई और ये एक मदर कैंडल भी बन गई, मतलब कि सेलर्स स्ट्रांग हो रहे हैं। तो जैसे प्राइस नीचे निकला आपने ट्रेड मार दिया। अब प्राइस में देखिए सेलिंग की वॉल्यूम्स लगातार कम हो रही हैं, इस साइकोलॉजी को समझिए। ट्रेडिंग्स की वॉल्यूम लगातार कम हो रही है, सेलर्स की जो नेगेटिव वॉल्यूम्स हैं वो कम हो रही है, और यहाँ पर एक मदर कैंडल फॉर्म हो गई, ठीक है। इस जगह पर भी वॉल्यूम इंक्रीज हुई और यहाँ पर भी वॉल्यूम इंक्रीज हुई। यहाँ पर हमें तो मालूम पड़ गया ना कि हाँ ये ये जो पॉइंट है यहाँ पर सेलिंग अब स्टार्ट हो सकती है। हम लोग क्या करेंगे, क्योंकि वॉल्यूम्स बड़ी हैं हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट कर देंगे। बट फिर से भैया अगर आप स्मार्ट मनी के थ्रू ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हो, स्मार्ट मनी के साथ चलने की कोशिश करो, तो आपको मालूम है 146 यहीं पर करना है कुछ जो भी करना है। सेलिंग करनी तो हम इस वाले लाइन के नीचे ही शॉर्ट मारेंगे, अदरवाइज सेलिंग नहीं होगी, है ना। यहाँ से आप ट्रैप हो गए, आप सेलिंग करोगे, जैसे सेलिंग करोगे, क्योंकि यहाँ से देखिए प्राइस नीचे गया है ना, क्लोज नहीं किया उसने। अगर एग्रेसिव सेलर आप हो तो आप यहाँ से शॉर्ट मार दोगे और फिर से प्राइस आपका ऊपर सीधे जितना भी स्टॉप लॉस है सारा का सारा आपका चला जाएगा। अब बचने का तरीका क्या है, एक लाइन हमारे पास है, हमारा प्री डिफाइंड लेवल है, वॉल्यूम हाई हाइज लोज, ठीक है। वॉल्यूम्स कम हो रही है हमारी और प्राइस जैसे यहाँ पर आपको अपने एंट्री के कंफर्मेशंस देगा, आप ट्रेड एग्जीक्यूट करोगे। ये कैंडल क्यों इंपॉर्टेंट हो गई, एक अच्छा खासा पिन बार है, वॉल्यूम्स भी मेरी कम हो रही है और हमारे डे टाइम फ्रेम के लेवल पर ही रिजेक्शन आ रहा है। अब इस जगह पर आप अपनी एंट्रीज के कंफर्मेशन लो। ये जो मदर कैंडल जिसने आपको ट्रैप किया है ना, एक्चुअली यही कैंडल आपका एंट्री का कंफर्मेशन है। अपोजिट डायरेक्शन में इन कैंडल्स का हम लोग यूज़ कर, कर ले जाते हैं। स्टॉक टू स्टॉक ये चीज़ें डिपेंड करती हैं। अब देखिए ये एक दिन की एनालिसिस है और देखिए यहाँ पर इस पिन बार के बनाने से पहले कितनी बार आपको ट्रैप किया गया। कौन ऐसा है, मतलब काफ़ी सारे ट्रेडर्स ऐसे होंगे जो कि यहाँ पर ट्रैप हो जाएंगे, लेकिन जो एनालिसिस कर रहे हैं हायर टाइम फ्रेम की उन्हें मालूम है कि नहीं, अगर और कहीं हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे ना तो हम फेल हो सकते हैं। फिर प्राइस देखिए एक लो लगा देने के बाद में सीधे प्राइस हो। अब फिर से ट्वेंटी सेकेंड था ना, अब ट्वेंटी सेकेंड को देखिए क्या हुआ, यहाँ पर क्या हुआ होगा, देखिए किस तरह से यहाँ पर ट्रैपिंग हुई होगी। एक बड़ी सी पिन बार बनी, बड़ी सी पिन बार बनी ना, और फिर से प्राइस क्या कर रहा है, ए यहाँ पर इंगल्फ करने की कोशिश की इसने अपनी इस ब्लैक वाली कैंडल के फॉर्म होने से पहले, क्योंकि मार्केट को गिरना और यहाँ पर ये क्या कर रहा है ना, पॉजिटिव कैंडल्स फॉर्म कर रहा है, पॉजिटिव वॉल्यूम्स की कैंडल्स। देखिए वॉल्यूम्स इंक्रीज हो रही हैं, इंक्रीज, और फिर यहाँ पर एक इंगल्फिंग कैंडल फॉर्म हुई और ये एक मदर कैंडल फॉर्म हुई। इसके साथ ही साथ मार्केट ने हमारे सीधे जो मूवमेंट दिखाया वो अपसाइड की तरफ दिखाया। क्योंकि अब मार्केट क्लोज हो चुकी है तो हम कह सकते हैं कि प्राइस ने यहाँ पर क्लोजिंग नहीं की, इस वजह से किसी ने भी ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं किया होगा। लेकिन ये कहना गलत होगा, कितने ही ट्रेडर्स ऐसे होंगे जिन्होंने यहाँ पर ट्रेड एग्जीक्यूट कर लिया होगा, क्योंकि मार्केट ने जो ब्रेकआउट दिखाया है वो ऊपर की तरफ दिखाया है और यहाँ पर बायर्स की वॉल्यूम्स इंक्रीज हो गई हैं। और अभी हमने क्या कहा, हमें तो मालूम है ना कि 146 नाम की कोई लाइन अपने पास है ही नहीं, क्योंकि मार्क ही नहीं की है। ये तो अब हमें मालूम है कि यहाँ पर 146 नाम की एक लाइन है जो कि एक इंपॉर्टेंट एरिया, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। I hope कि यहाँ से भी आपको स्मार्ट मनी का ये कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। एक तो एसएमसी कॉन्सेप्ट है, जब हम लोग लिक्विडिटी वगैरह की बातें करते हैं, बीओएस हो गया, चेंज ऑफ कैरेक्टर्स हो गया, ऑर्डर ब्लॉक्स हो गए, है ना, इन सब का डिस्कशन करते हैं, रिवर्सल्स है ना वो। और ये जो स्मार्ट मनी शब्द का यहाँ पर जो हम यूज़ कर रहे हैं उसका सेंस दूसरा है। एक जो बड़ा ऑर्डर है, एक जो अच्छी खासी लिक्विडिटी है, वो इन लेवल्स से आती है। अब यहाँ पर ट्रैपिंग से अपने आप को बचाना है और जो भी मूवमेंट करना है। अब देखिए ना आप इस एक लाइन से कितने बड़े बड़े मूवमेंट्स हो रहे हैं, कितनी ही लिक्विडिटी आई, आई होंगी यहाँ पर। अब इसके बाद में प्राइस हमारे नीचे की तरफ निकल गया। अब बताइए हमारे पास अगर 146.55 की लाइन नहीं है तो हम कितनी बार यहाँ पर ट्रैप हो सकते हैं। प्राइस तुम्हारा नीचे जा रहा है, लेकिन क्या यहाँ पर किसी ने बाई नहीं किया होगा, यहाँ से बाई नहीं किया होगा, यहाँ से बाई नहीं किया होगा, कितने लोगों का उस दिन स्टॉप लॉस गया होगा। लेकिन हमें मालूम है कि 146 के पास ही तो करना है ना जो करना है। अब पूरे दिन प्राइस 146.55 के पास नहीं गया तो हम कुछ नहीं करेंगे, क्योंकि मालूम है स्मार्ट मनी के अंदर जो एक्टिवेशन होने हैं वो यहाँ से ही होते हैं, प्री डिफाइंड लेवल्स के पास ही होंगे हमेशा। और हम ये भी नहीं कह रहे कि जो लेवल हम निकाल रहे हैं वो स्मार्ट मनी के थ्रू बिल्कुल सही है, हम ही कोशिश कर रहे हैं। हम मार्केट में थोड़ी ना देख रहे हैं कि कहाँ पर हेज फंड्स इसके अंदर अपना इनपुट दे रहे हैं या पैसे इसके अंदर डाल रहे हैं। हाँ, एक प्रोबेबिलिटी के अकॉर्डिंग हमने ये देखा कि 146 मतलब एक इंपॉर्टेंट एरिया है। और ये कैसे देखा, पास्ट डाटा को रीड करके कि जब जब कोई बड़ा मूवमेंट आया वो इसी एरिया से आया।
पॉसिबिलिटीज़ आर वेरी हाई ना कि यहीं से प्राइस का जो मूवमेंट निर्धारित हो रहा है और इसी जगह से एक बड़ा इन्वेस्टर यहीं से अपने जितने भी ट्रेड्स हैं लगा रहा है, तो ठीक है हम इसको ले लेंगे। तो कोई भी मूवमेंट करना, कोई एक्टिविटी करनी, कुछ भी करना ना, हमेशा स्मार्ट मनी के साथ उसके उसके साथ चलने की कोशिश करो। दिन में चार चार पाँच बार एंट्री लेने की कोशिश नहीं, पाँच बार छः बार आप एंट्री ले रहे हो, ये तो ये तो ट्रेंड हो गया एक तरह से आजकल। अब हमें इस जगह पर अपने लेवल्स निकालने हैं तो हम लोग एक काम कर सकते हैं, यहाँ पर Falling Rose के अकॉर्डिंग अपना एक रेजिस्टेंस पॉइंट हमने निकाल लिया और वीआरएल के थ्रू अगर हम देख करके चलते हैं एक्स वीआरएल से, तो यहाँ पर हमें एक सपोर्ट पॉइंट मिल गया। ठीक है, तो Falling Rose के थ्रू हमें रेजिस्टेंस मिला और वीआरएल के थ्रू हमने यहाँ पर अपना सपोर्ट पॉइंट निकाल लिया। स्विंग्स निकाले ना, बेसिकली आप ये देख करके चलो कि वो पॉइंट जहाँ पर मूवमेंट शिफ्ट हुआ है, मूवमेंट शिफ्टिंग यहाँ से हुई है, ठीक है, स्विंग लो, आप इसको नई वॉल्यूम का यूज़ करना है आप स्विंग लो ले लो और स्विंग हाइज ले लो, लेकिन हमें मालूम है वॉल्यूम्स का यूज़ करेंगे तो स्विंग हाइज और स्विंग लोज बहुत अच्छी तरह से फिल्टर हो जाते हैं, बहुत बढ़िया से। अब क्या हुआ है, इस ब्लैक वाली कैंडल या इस ग्रीन वाली कैंडल के फॉर्म हो जाने के बाद, इन वाले लेवल्स के फॉर्म हो जाने के बाद हमें जो भी एक्टिविटी लेनी है अपनी इन वाले लेवल्स पर लेनी। अब देखिए ना, एक दो तीन चार, जब जब पॉइंट हमारा प्राइस हमारे पॉइंट ऑफ एक्शन मतलब टू सेवन फाइव फोर पर आएगा हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे, नहीं आएगा नहीं। प्राइस कहीं भी रहे कोई ज़रूरत नहीं है, हमें कोई ज़रूरत नहीं है ट्रेड एग्जीक्यूट करने की, लेकिन जैसे ही प्राइस हमारे इन वाले लेवल्स पर आएगा ना, हम लोग ट्रेड मार देंगे। अगर अगर हम लोगों को ट्रेड करना है तो, अगर यहाँ पर इस जगह पर किसी तरह के कोई मूवमेंट्स हमें दिखाई पड़ेंगे तो हम ट्रेड कर देंगे। तो यहाँ पर क्या हुआ ना, उस दिन मार्केट सीधे सीधे नीचे की दिशा में आकर के गिर गई है, गिरने दो। अब आपको यहाँ पर ट्रेड मारना है, यहाँ पर ट्रेड मारना है, यहाँ पर नहीं, हमें टू सेवन फाइव फोर के पास में ही अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, अदरवाइज हम इसको छोड़ देंगे। तो जैसे ही प्राइस इस वाली जगह पर आ रहा है, आपको आपकी एंट्री के कंफर्मेशंस देखने और ट्रेड मार देना। पूरे दिन देखिए फिर प्राइस आपका ऊपर नहीं गया, वो नीचे ही है। अगले दिन ट्वेंटी फोर्थ को देखिए प्राइस कहाँ से इसने रिजेक्शन लिया है, इस एक जगह से रिजेक्शन लिया। अब प्राइस ने देखिए क्या किया है, अप साइड में जाते हुए इसने अपने स्विंग को ब्रेक किया, यहाँ से एक लो लगाया और फिर से प्राइस हमारा अप साइड की तरफ चला गया। हो सकता है इस एक जगह से आपने बाइंग किया हो, प्राइस जब रिट्रेस होने के लिए नीचे आया आपका इस जगह पर अपना स्टॉप लॉस चला गया हो, अगर यहाँ पर आपने अपना स्टॉप लॉस लगाया तो। लेकिन अभी जो हमने बताया, अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है बड़े लिक्विडिटी वाले एरियाज़ के पास से, मतलब स्मार्ट मनी के पास से, तो ठीक है प्राइस कहीं भी हो रहने दो ना, हमें क्या मतलब है उससे। अब इस जगह से अगर हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो फिर हमें पेशेंस के साथ वेट करना होगा। हो सकता है वेट करने के चक्कर में वो ट्रेड आपके हाथ से छूट जाए, लेकिन वेट करना होगा। नेक्स्ट डे हम वेट करेंगे। ओके, इस जगह पर जब प्राइस आएगा तभी हम ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे अपना। तो जैसे ही प्राइस यहाँ पर आया, अब जितनी भी एनालिसिस है आपकी, जितनी भी एनालिसिस, सारी एनालिसिस इस जगह पर लगा दीजिए। आपको बाई करना है तो बाई कीजिए, सेल करना है तो सेल कीजिए। ओके, अब एक सिंपल वे हम लेते हैं कि प्राइस में अगर इस एक जगह से हमें ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो फिर हम कैसे करेंगे, किस तरह से एग्जीक्यूशन होगा, क्योंकि यहाँ पर तो कई सारे फेक ब्रेकआउट्स भी है ना।
फेक ब्रेकआउट्स को समझना है तो फिर वॉल्यूम्स को समझना पड़ेगा। वॉल्यूम्स एंड प्राइस इन दोनों को ही आपस में मर्ज करना पड़ेगा। अब इस जगह पर देखिए जो सबसे अच्छे कंफर्मेशन हमें मिले हैं, ये जो ब्लैक वाली कैंडल आप देख रहे हो ना, इस ब्लैक वाली कैंडल ने जब आपके इतने सारे स्विंग्स को एक साथ तोड़ा तब हमें हमारी एंट्रीज के कंफर्मेशंस मिले। अगर ऑर्डर ब्लॉक सिस्टम्स का हम यूज़ करते हैं तो सबसे अच्छी जो सबसे अच्छी एंट्री हमारी हुई है वो इस वाले जोन के पास में हमारी एंट्री हुई है। समझ रहे हैं ना, इसमें बहुत सारी कन्फ्यूज़न होगी, लेकिन वही चीज़ जो शुरुआत में हमने की ना, तो यहाँ पर हम लोग एंट्री के ऊपर डिस्कशन कर रहे हैं ना तो किसी स्ट्रेटजी के ऊपर डिस्कशन कर रहे हैं। किस तरह से एक लेवल के पास से आपको ट्रैप किया जा रहा है, क्योंकि यहाँ पर देखिए आप ट्रैप हुए, प्राइस ने अपना स्विंग तोड़ा, आप बाई कर लोगे, प्राइस सीधे नीचे। प्राइस ने अगेन यहाँ पर अपना स्विंग तोड़ा, जो जिस ट्रैप का हम जिस ट्रैप के बारे में हम बात कर रहे थे उस वही ट्रैप्स हैं। ब्रेक हुआ, प्राइस सीधे नीचे की तरफ आ गया। अब यहाँ पर हमें देखना है तो ये चीज़ हम एनालाइज करने की कोशिश करेंगे कि प्राइस जब हमारा अप साइड की तरफ आया है तो यहाँ पर वॉल्यूम्स के एक्शंस क्या हैं, क्योंकि वॉल्यूम आपको बचा ले जाएगी इन सारी चीज़ों से। अब एक स्विंग ये लगा, इसके बाद में एक स्विंग हमारा ये लगा और फिर से एक स्विंग मेरा ये लगा। हमें बाइंग कब करनी है कि जब प्राइस हमारा वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट दे देगा हम बाई करेंगे, वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट नहीं तो फिर हमें रुकना पड़ेगा। अब यहाँ पर देखिए प्राइस आपका जा तो रहा है अपसाइड की तरफ, लेकिन वॉल्यूम्स क्या है, नील वॉल्यूम्स है, है ही नहीं, ड्राई है बिल्कुल। प्राइस तो हमारा अपसाइड की तरफ जा रहा है बट वॉल्यूम्स देखिए बिल्कुल ड्राई है और प्राइस अपसाइड की तरफ है। यहाँ पर जिस तरह की कैंडल्स बन रही है छोटी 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 कैंडल्स फॉर्म हो रही हैं। अब कोई स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस, स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम के साथ अगर प्राइस हमारा ब्रेक कर देगा तो हम डेफिनेटली इसको बाई कर लेंगे, और अगर ऐसा नहीं होता है तो फिर हम यहाँ से बाइंग नहीं करेंगे। ये टोटल ये आंखों के सामने ट्रैप चल रहा है, लिक्विडिटीज़ इकट्ठी की जाती हैं और इसके बाद में फिर प्राइस देखिए आपके उसी लेवल से नीचे की तरफ। तो एक दिन पहले भी मार्केट वहीं से नीचे की दिशा में गिरी है और उसके नेक्स्ट डे भी मार्केट हमारा नीचे की दिशा में ही उसी जगह से नीचे की तरफ गिरी है। और अगले दिन देखिए क्या हुआ है, इन ब्लैक वाली लाइन्स को डिलीट कर दें। अगले दिन सेम जगह से प्राइस हमारा अप साइड के नाइन फिफ्टीन की कैंडल को आप ले लो, है ना, इस एक जगह से प्राइस फिर आपका सीधे ऊपर की तरफ चला गया। सो आज के इस पूरे चैप्टर को अगर हम लोग समराइज़ करने की कोशिश करते हैं तो हम लोगों ने एक चीज़ देखी, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि हर स्टॉक में, डेरिवेटिव्स में, S M C, other segments of trade है वो लाइक एम सी एक्स हो गया, क्रिप्टो हो गया, करेंसी हो गया, सभी में एक लेवल ऑफ पॉइंट होते हैं, पॉइंट ऑफ एक्शंस होते हैं। कोई भी अगर एक्शन करने तो पॉइंट ऑफ एक्शन के पास में या स्मार्ट मनी के साथ में ही ट्रेड एग्जीक्यूट करने की कोशिश करेंगे हम लोग। और इसी जगह पर आपको फिर ट्रैप करने की भी कोशिश की जाती है कि ज़्यादातर जितने भी लोकल ट्रेडर्स हैं, जितने भी कमज़ोर ट्रेडर्स हैं, वो यहाँ से बाहर निकल जाएँ, अनप्रोफेशनल जितने भी ट्रेडर्स हैं वो यहाँ से बाहर निकल जाएँ। यहाँ पर लिक्विडिटी इकट्ठी की जाती है। तो इसी जगह पर आपको जितनी भी एनालिसिस करनी ना, सारी गणित जितनी भी साइंस आपको आती है ना, सब कुछ यहीं पे लगा देना, बाकी इसके ऊपर कुछ करने की ज़रूरत नहीं है।
और जो भी स्ट्रीमर्स की हम बात कर रहे थे ना कि ये हो गया वो हो गया, वन इस टू वन है, वन इस टू वन, बहुत सारे तो ट्रेडर्स हमने देखे वन इस टू वन पे काम करते हैं, तो ठीक है उनकी अपनी एक्यूरेसी ज़्यादा है तो वो करते हैं, लेकिन वन इस टू वन हमारी समझ से क्या है, वो किसी वीडियो गेम से कम थोड़ी ना है। चार दिन प्रॉफिट करो, चार दिन लॉस, सब बराबर, ब्रोकरेज जेब से दोगे आप, कुछ तो नहीं। वन इस टू वन में तो क्या होता है, कुछ नहीं होता। हाँ एक्यूरेसी अगर आपकी नाइन्टी परसेंट है, नाइन्टी परसेंट से भी है, नाइन्टी फाइव परसेंट, तब आप काम कर ले जाओगे। और ऐसा होना मतलब बहुत बड़ी बात होती है। खुद अपनी एनालिसिस करो, किसी के भरोसे नहीं, सीखने की कोशिश करो। जितने वीडियोस हम अपने अभी तक अपलोड किए हैं उन सभी वीडियोस को देखो, समझो, बार बार रिपीट करने की कोशिश करो। लाइव मार्केट में जो ट्रेड्स हम एग्जीक्यूट करते हैं, एक तरह से लाइव मार्केट में जो भी चीज़ें हमने समझी हैं आज के ट्रेड में, वो सारी चीज़ें हम एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं, तो उनको देखो। पी एन एल अपलोड किया था दो तीन दिन पहले, उसमें देखिए, अभी हमने बताया ना लगातार तीन चार दिन हमने लॉस किया, लेकिन प्रॉफिट भी है। लेकिन जो प्रॉफिट और लॉस के बीच के डिजिट का जो फ़र्क है ना, वो इतना है कि अगर हम तीन ट्रेड लॉस में करें और एक ट्रेड भी हमारा प्रॉफिट में गया ना, हम प्रॉफिट में हैं। मनी मैनेजमेंट का मैजिक है वो, मनी मैनेजमेंट का मैजिक ही बोलेंगे उसको, वो हमेशा आपको बचा ले जाएगा। टेक्निकली आप गलत हो, मनी मैनेजमेंट के अकॉर्डिंग सही हो, छोड़ दो आप सब कुछ, छोड़ दो मार्केट के ऊपर। बहुत अच्छी मार्केट। अभी हमने जो चीज़ें बताई कहीं पर भी कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। जो पॉइंट ऑफ एक्शन है अपना निकालो अपने मेथड्स के अकॉर्डिंग, ये लेवल्स हैं, लाइन से ये निकालो और इसके पास से ही जितने भी ट्रेड्स एग्जीक्यूट करने हैं, यहाँ पर अपने प्राइस एक्शंस देखो, समझो, पढ़ो, सीखो, प्रैक्टिस करो, अभ्यास करो, जो करना है करो, पर एक सही एटीट्यूड के साथ में, एक प्रोफेशनलिज्म के साथ में आओ। अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन, तब तक के लिए thanks and we will meet again.